एक छोटे, अलग थलग कस्बे में, जो घने, डरावने जंगलों से घिरा हुआ था, रहस्यमय घटनाओं की बातों को कस्बे वाले एक दूसरे के बीच फुसफुसाते थे। कहा जाता था कि जंगल प्रेतवाधित है और जो भी बहुत गहराई में प्रवेश करता है, वह पहले जैसा वापस नहीं आता। फिर भी कई लोगों ने इन कहानियों को मात्र अंधविश्वास मान लिया। एक ठंडी शरद रात को एक युवा जोड़े, एमिली और जैक, ने अपनी साहस को परखने के लिए जंगलों में घूमने का निर्णय लिया। वे चांदनी के नीचे हाथ में हाथ डालकर चलने लगे, अपने दोस्तों की चेतावनियों को हँसी में उड़ाते हुए। जितना वे आगे बढ़े, जंगल उतना ही गहरा और अधिक भारी होता गया। जैसे ही वे एक प्राचीन, टेढ़े मेढ़े ओक वृक्ष के पास पहुँचे, उन्हें हवा में एक हल्की फुसफुसाहट सुनाई दी। यह चारों ओर से आ रही प्रतीत हो रही थी, लेकिन वे शब्दों को समझ नहीं पाए। जोड़े को बेचैनी महसूस हुई, लेकिन वे अपनी बहादुरी साबित करने के लिए आगे बढ़ते रहे। जंगल में गहराई में फुसफुसाहटें जोरदार और अधिक स्पष्ट हो गईं। यह आवाजें एक कोरस जैसी थी, जो किसी अज्ञात भाषा में गा रही थी। एमिली ने जैक का हाथ कसकर पकड़ा, उनकी सांस ठंड में दिख रही थी। अचानक वे एक पुराने, छोड़े हुए केबिन पर ठोकर खा गए। इसके खिड़कियाँ चुने से बंद थी और दरवाजा ढीला लटक रहा था। वे हिचकिचाए, लेकिन जिज्ञासा ने उन्हें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया। जैसे ही वे अंदर गए, दरवाजा जोर से धमाके के साथ बंद हो गया। जोड़े की चीखें फुसफुसाहटों से दब गईं, जो अब चारों ओर गूंज रही थी। उन्होंने दरवाजा खोलने की कोशिश की, लेकिन वह नहीं खुला। उनके भीतर घबराहट उत्पन्न हुई क्योंकि उन्हें एहसास हुआ कि वे फंस गए हैं। फिर असली डरावनी घटनाएँ शुरू हुईं। दीवारों पर छायाएँ घूमने लगी, विकृत और टेढ़ी मेढ़ी आकृतियाँ लेने लगी, फुसफुसाहटें रक्तचुरदारी चीखों में बदल गईं और जोड़े की वास्तविकता की समझ बिगड़ने लगी। उन्हें ऐसा लगा जैसे वे पागल हो रहे हों। बचने के एक आखिरी प्रयास में उन्होंने एक खिड़की तोड़ी और रात के अंधेरे में भाग गए। कभी पीछे नहीं मुड़कर देखा। जब वे कस्बे की सुरक्षा में पहुँचे, उन्होंने पाया कि कई घंटे बीत चुके थे, जबकि उन्हें ऐसा लगा जैसे कुछ ही मिनट बीते हों। जोड़ा उस रात के बाद कभी भी वैसा नहीं रहा। वे केबिन में फुसफुसाहट और छायाओं के बुरे सपनों से परेशान हो गए। आखिरकार वे कहीं और चले गए, लेकिन कस्बे ने हमेशा जंगलों से सावधान रहना जारी रखा। आने वाले वर्षों में और अधिक रहस्यमय घटनाओं की रिपोर्टें मिलने लगी।
कुछ लोग कहते हैं कि जंगल में आत्माएं उन लोगों की हैं जो कभी केबिन में रहते थे और जो हमेशा के लिए जीवित लोगों को फुसफुसाने और डराने के लिए शापित हैं। अन्य लोगों का मानना है कि जंगल खुद ही शापित है और उसके भीतर की बुराई हर गुजरते वर्ष के साथ मजबूत होती जा रही है।